Hello everyone, welcome back to our channel तो आज का इस वीडियो में दिखाएंगे कि Microsoft recently एक certification program launch किया जो की totally free है, उसको हम लोग कैसे complete करें और जो basic formulae इसे associated तो Microsoft ये जो certification program launch किया Microsoft Learn Cloud Skill Challenge जिसमें Microsoft total 8 important popular demanding certification offer कर रहा है और उसमें से की candidate कोई भी एक certification कर सकता है जो की listed in below या पर देख सकता है या पर total जो 8 certifications भी offer कर रहा है Microsoft के इंट से या पर mentioned है, ये बहुत ही popular है या पर DevOps का कुछ certification है, Azure infrastructure solutions, security operations तो जो भी certifications करना है तो या पर जाके हम लोग respective certification पात में जाके इसको complete कर सकते है इंजनरेल या जो certifications है, फ्री में करने का opportunities मिलता नहीं है हाँ Microsoft का end से fundamental बहुत सार्टिफिकेशन्स फ्री में करने का opportunities देता है मैं पहले भी कुछ वीडियोज अप्लोड किया था उसका regarding, तो जीस जीस को या पर जो mention certifications है या से कोई इस भी certifications को करना है तो कर सकतो, वीडियो को जाट फॉलो करते रहो, वह आप यह मैं बोल दूगा कैसे हम लोग को register करना respective certification करने के लिए तो यह जो प्रोग्रम है यह challenge 9th November तक 9th November तक यह challenge open है और respective जो certification उसको चोस करके हम लोग को register कर लेना है registration complete होने के बाद हम लोग को Microsoft provided कुछ free course करने को मिलेगा तो associated modules complete होने के बाद हम लोग को Microsoft provided free voucher दिया जाएगा over mail जिसको use करके हम लोग certification के लिए हम लोग schedule कर सकते और उसको easily complete कर सकते without any cost और चीज यह certification है यह certification हम लोग को complete करना है जब voucher दिया जाएगा ओ बादिन वोधिन February 15th, 2023 हम लोग घर लेने के बाद वेब अगर किसी को आइडिया लेना है मैं से लेढ़ना है मिलने के बाद लेकिन हम लोग को आभी जो चैलेंज है चैलेंज को हम लोग को कॉंप्लिट करना है एस सून अस पॉसिबल बाई नॉवेंबर 9 तो यहाँ पर कुछ टामस एंड कॉंडिशन से एक बाद देख लेना जो अल्याटी में डिसकस कर लिया ठीक है और यह जो आफाट डीटेल से यह पर डॉकुमेंटेट है एक बार देख सकते हो तो अभी चलते है कोई भी एक सार्टिफिकेशन को टार्गेट कर ले थे बिसके लिए मैं जो प्लैन कर दो अभी ओ करके मैं दिखा देता हूँ जिसके मैंने जो प्लैन किया माइक्रसॉप्ट देफ आफ सलूशन का जो है एक फोर हंडडिट यह कॉंप्टेट करने के में प्लैन है यह पर आयलाइन चैलेंच है है यह आपर लिंक में यह जाके क्लिक करना है मैं दूसरों टैब में पर टो हाओ देखुस्त्त हम लोग को यह 17 देगे 16 देज के अंदर हम लोग को यह क्लिक कर लेना है तो अब मैक्रोफ एकटल अल्डेडी हे तो उसे करना अगर नहीं है इन देटकेस हम लोग कुई है पर जाके create one में जाके एक Microsoft account create का लेना है क्योंकि उसके थ्रूइं हम लोग को register करना है अगर Microsoft account नहीं है किसी का तो मैंने description में एक link देता हूँ जहाँ पर मैंने एक वीडियो में दिखाया तक है एक ऐसे account create करना है Microsoft का तो मेरा अल्रेडी और created है next तब password sign-in कर गया using Microsoft account था तो अभी हम लोग के mail ID डानना है जाए हम लोग को जो notification आ जाएगा associated यह चैलेंज तो यहाँ पर मैंने जो Microsoft account का जो mail ID था वी मैं यूस कर रहा हूं सेम और यहाँ पर country region जो है चूज करना that's it on next agree just you have a terms conditions इसको agree करना तो it's complete तो यह पर दे सकतो मैंने enroll कर लिया जो respective certifications में plan करने के लिए तो यहाँ पर जाके अभी start learning में जाते हैं तो यह रहा और respective course details लेकिया पर जो जो मॉडूल है हम लोग को complete कर लेना है तो जब यह हम लोग respective modules totally complete कर लेंगे यहाँ पर तो यह full course complete होने से हम लोग को जो Microsoft provided free voucher मिलेगा ज़सकी use करके हम लो identification complete कर पाएंगे तो यह पर देख सकते मोडूल comfortable statis अभी 0%, तो हम लोग यह respective module में जाएंगे तो यहाँ पर देखो OUT करके इसको हम लोग को totally complete करना है तो complete करने से जब हम लोग totally complete कर देते हैं तो हम लोग को क्या होगा कि respective module complete होगा तो यह फे हार जो module है हम लोग को इस तरह one by one complete कर लेना है तो यह पर जाके हम लोग progress चेक कर सकते हैं इसको देख सकते हैं यह 81% जिस्ट complete होगा तो next next करके हम लोग complete कर सकते हैं लेकिन recommended है कि क्योंकि हम लोग को जो global certification है हम लोग को कुद कम देना है तो उसको अगर चाहिए तो हम लोग study कर सकते तो already अगर knowledge है तो अगर only certification करना है तो उसको next next करके complete कर लो और यह पर जाके फिर जब totally complete होगा तो यह देख सकते हैं 1% complete हुआ है ठीक है तो यह complete होने से हम लोग को free voucher मिल जाएगा offer mail ठीक है so that's all तो यही था basic process तो अगर जीज़ी सको करना है certifications तो यह पर दिखा दिया जैसे कि बहुत ही demanding यह सब certifications है जो करना है तो कर सकते हो immediately जाकर registration कर लो जो challenge है जो mention timeline दिया गया Microsoft provider उसमें complete कर लो फिर हम लोग को हत में time रहेगा ताकि हम लोग respective certification के लिए हम लोग preparation ले सके क्योंकि यह पर जो mention date है like 15 February के अंदर हम लोग को certification complete करना है तो that's all that's all for today तो आज का वीडियो आप ही खतम करते तो अगर कोई भी issues और कोई भी queries रहता है तो comment box में करना तो वीडियो को share करना respective friends और कलिक के साथ जिसको जब्वत है और चैनल को ज़रू subscribe करना thank you कर दो